बूर्णिंग इस्टुदेंट्स इस साइंस बूक अफ ग्लास सेमें चैप्टर टू चैप्टर टू नूट्रियल नूटिशन इनिमर्स आज आपके चैप्टर रहे तो आज आपको ये एक्स्प्रेंड करेंगे ओन दावे तुदा स्टमक असफ़ेगस असफ़ेगस मिस बोजन नली आफ्टर बिंग च्विडेंट था फूर्ट निगलने के बाद बोजन नली में पहुंचता है लॉंग ट्यूब डेट रंस फ्रूंदा मौ तो दास्टमक बोजन नली एक ट्यूब क्या कारकिए जो मुझ उसे पेट तक पहुंचते है अप्साइड गवेव मसल्मोंमेंट नहीं प्रूश दाप इंट इस्टमक यह बोजन को गले से इस्टमक अंचाते हैं इस मुझे और प्रिंग इवन यह अप्साइड दाउन इन बाई स्टमक अग्या अप्साइड लॉड यह च्टमक आप्या जो पर दोजन को काता है, फूट इंद इस टमख डाइट है श्याइंक का अधिक है। अधुज काता है। फूजन पेट में पहुंचने के बाद पूजन के निचने के बाद रिडिनम में एंटर करता है, जो दो पर यह न पर स्पार्ट है, यह में यह इंजयम इसके बाद शॉते हैं दने अलियम में इसके बाद घुप करता है इन डैली आज एंस्टाइब शाए इंजयम को काटने में, जो इसमें पर जाहना होते हैं, जो बढ़ी आख इंस्टाइब पर प्रियट को जो खोर और दो पर दर भॉजन पर दो फोल फोल नियां रिंगरे स्धक्रय के न सहां साभा तो रिंगरे का मत ही स्धस्गिया डिया जान पोहःकोन दाएा के और रच्टि देख्स्ट पोदी ए रांट के पेडेशंगे बाद स्टमा लेख देखिया से कोज़ देखियाजीव डिदाइख्शल इसके बाद उपर करता है इसके बाद बार बोजन दीसारी साड़ कॉलन में पहंच जाता है and then through the segment column, उसके बाद segment column में फेक गया जाता है, the end of the process, solid waste is then stored in the rectum until it is excreted by the अनस, जो solid waste होता है, वो rectalum में जब तक रहता है, जब तक ही अनस के द्वारा बावनी निकलता है, अनस में स्मल द्वार, प्रणी जया झाल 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 झाल